जी हाँ दोस्तों, पसंद ये अपने आप में वैसे तो पूरा शब्द है लेकिन फिर भी अधूरा। कैसे? मान लीजिए मेरा अगर ग्रे फेवरेट कलर है जो कि मैंने आज पहना हूँ और आ, मैं गलती से कभी एक ऑफ कलर के साथ बाहर निकल जाता हूँ, मान लीजिए ब्लैक, ऐसा हुआ भी है मेरे साथ, और उस ब्लैक कलर में लोगों ने जब पहली बार देखा कि डार्क शेड है और मैं इसमें जैसा भी लग रहा हूँ, जब कॉम्प्लीमेंट मिले तो ब्लैक मेरा फेवरेट कलर हो गया। फेवरेट इन द सेंस मेरा पसंदीदा कलर हो गया। फेवरेट तो आज भी मेरा ग्रे है या ब्लू है, लेकिन पसंद अपने आप में अधूरा इसलिए हो जाता है क्योंकि ये कालांतर में लोग इसे ओपिनियन देके इन्फ्लुएंस करते हैं और हमें लगने लगता है कि हमारा एक्सेप्टेंस इस कलर को लेके, इस जीन्स को लेके, इस प्लेस को लेके, इस टेस्ट को लेके ये अलग हो जाता है। इसीलिए पसंद एक अधूरा शब्द कहलाता है। अब मान लीजिए आपको कोई एक सब्जी पसंद नहीं आती तो क्या वो सब्जी वाला उस सब्जी को बेचता नहीं है? जो आपकी नापसंद हो वो किसी और की पसंद होती है। ऐसा ही इंसानों के विषय में भी होता है। लेकिन आज मैं जो आपको समझाने वाला हूँ पसंद बारे में, यानी पसंद कैसे हमारे रिश्ते बनाता है और कैसे हमें दूर रखता है, ये बड़े गौर करने वाली बात है। तो चार ऐसे संदर्भ बताने वाला हूं मैं आपको जो आपके पसंद और नापसंद को क्लैरिटी ऑफ थॉट से और बढ़ाएगा। पहला संदर्भ, मान लीजिए यदि आप किसी को पसंद करते हैं और वो आपको पसंद करता है तो आप दोनों ने साथ में रहना चाहिए, आप दोनों ने एंजॉय करना चाहिए, आप दोनों का साथ लंबा होना चाहिए, चाहे फिर वो दोस्ती के रूप रूप में हो या फिर एक लाइफ पार्टनर के रूप में। तो यदि दो लोग अपने आप को पसंद करते हैं तो उनका पसंद इंपॉर्टेंट नहीं होता, उनका नापसंद भी इंपॉर्टेंट होता है। अंग्रेजी में एक कहावत है, we should be aware of our similarity but at the same time we should also be equally aware of our differences. तभी तो बॉन्डिंग स्ट्रांग होती है। इसका मतलब बहुत साफ है दोस्तों कि हमें अपने पसंद और नापसंद दोनों को ही गौर से देखना होगा और अगर हमारा ज़िंदगी भर का साथ है तो पसंद नापसंद को अच्छी तरह समझना होगा, तभी तो हम साथ रह सकते हैं। संदर्भ दो, यदि हम किसी पार्टी में, किसी सोशल सर्कल में आ, मिलते हैं लोगों से और एक दूसरे को पसंद नहीं करते हैं, मान लीजिए कि मैं आपको पसंद नहीं कर रहा, आप मुझे पसंद नहीं कर रहे हैं, तो avoidance is the only policy. आप और कुछ नहीं कर सकते, अवॉइड ही कर सकते हो, तो अवॉइड कीजिएगा। जैसे हम कोई चीज़ खरीदने गए और हमें ना पसंद आई तो हम क्या करते हैं, हम उससे दूर जाते हैं। आप भी वैसा कर सकते हैं रिश्तों के मामले में। लेकिन ये जॉब्स के मामले में बहुत बदल जाता है। जिनके जॉब्स सेल्स के हैं, मार्केटिंग के हैं, पब्लिक रिलेशन के हैं, लाइजनिंग के हैं, फ्रंट ऑफिस के हैं, वो ये नहीं कर सकते हैं क्योंकि उनका जॉब उन्हें परमिट नहीं करता है। बट ये तो इमोशन की बात है। संदर्भ तीसरा, मान लीजिए आप किसी को पसंद करते हैं लेकिन वो आपको ना पसंद करता है, तो ऐसे में आपको एक्सेप्ट करना होगा कि आप उनकी पसंद नहीं हैं।
चौथा संदर्भ, यदि आप उन्हें पसंद नहीं करते हैं, वो आपको पसंद करते हैं, तो मान लीजिएगा कि एक सम्मान है, उनका सम्मान कीजिएगा और व्यवहारिक रूप से कीजिएगा, बिहेवियर में कीजिएगा, ताकि उन्हें समझ में आए कि वो आपसे जब भी मिलने आते हैं, आपसे बात करना चाहते हैं, आपसे सलाह लेते हैं, आपको पसंद करते हैं, इसलिए आपके साथ समय गुजारना चाहते हैं, तो आप उनका सम्मान कीजिए और व्यवहार से बताइए, ताकि रिश्तों को कहीं ना कहीं एक अल्प विराम मिले, साफ-साफ। तो दोस्तों, पसंद के संदर्भ में मैंने आपको ये जो चार अलग-अलग चीज़ें बताई हैं, उदाहरण बताए हैं, ये हमारे बिहेवियरल साइंस, हमारे पसंद पर बहुत बड़ा एक लाइट थ्रो करता है। ये एक ऐसा विषय है जो हमारे रिश्ते बनाने में बहुत मददगार साबित होता है। तो यदि आपका इस विषय में ज्ञान बड़ा होगा, क्योंकि आप मेरी पसंद है, तो आप इस वीडियो को उन तक पहुंचाइए जो आपकी पसंद है। उम्मीद करता हूं कि पसंद पसंद आया होगा आपको। धन्यवाद।